आप लोग टीवी पर भर भर के एड्स देख रहे हो कि mutual fund सही है, पर सवाल आता है कौन से? कौन से mutual funds में पैसा लगाना है? According to latest AMFI data India के अंदर चौदह mutual funds हैं। अब आप किसमें पैसा लगाओगे? किसी ने इंटरनेट पे बता दिया, कोई ब्लॉग में पढ़ लिया, या किसी दोस्त ने बता दिया उसमें पैसा लगा दे। भाई आपको आज एक कंप्लीट प्लानिंग चाहिए, क्योंकि आपका पैसा आपका हार्ड एंड मनी है और वो वेस्ट नहीं होना चाहिए। आपको पता है mutual funds की शुरुआत कैसे हुई? आज आप देखते हो एनएससी के ऊपर 2000 से ज्यादा स्टॉक्स लिस्टेड है, बीएसई के ऊपर 5000 से ज्यादा स्टॉक्स लिस्टेड है। अच्छा, ऐसा ये मत सोचना कि 7000 हो गए टोटल। वो क्या होता है, रिलायंस एनएससी पर भी मिलता है, रिलायंस बीएसई पर भी मिलता है। तो आप यहां पर देखते हो भी 5000 स्टॉक्स है, किन में हम पैसा लगाएं? तो फिर आ गया जी एक mutual fund. हम क्या करेंगे, हम एक mutual fund बना देंगे जिसमें एक फंड मैनेजर होगा, वो चेक करेगा कि कौन से स्टॉक्स अच्छा परफॉर्म करेंगे और उसमें पैसा लगाएंगे। तो जो स्टॉक्स आप खुद से सोचते वो आपके लिए एक फंड मैनेजर आपके लिए रिसर्च कर रहा है, एनालिसिस कर रहा है और फिर आपका पैसा invest कर रहा है। तो यहां से शुरुआत हुई equity mutual funds की। पर आपको एक चीज बताऊं, यहां पर mutual funds भी ना कई तरीके के होते हैं। अभी हमने equity mutual funds की बात करी, फिर डेट mutual funds होते हैं, फिर हाइब्रिड होते हैं। आजकल बड़ी तरीके की एडवर्टीजमेंट चल रही है। पर एक चीज तो क्लियर है, आप पैसा बनाओ ना बनाओ, ये जो mutual funds वाली कंपनी है ना, जिन्हें हम एएमसी बोलते हैं, एसेट मैनेजमेंट कंपनीज, ये पैसा जरूर बनाएंगी। क्योंकि जब भी आप mutual funds में investment करते हैं तो एक छोटी सी चीज होती है, वो बोलते हैं ना,
mutual fund निवेश बाजार जोखिमों के अधीन है। योजना से जुड़े सभी दस्तावेजों को ध्यान से पढ़ें।
भाई 100 में से मेरे हिसाब से 99 लोग उसे पढ़ते ही नहीं है, क्योंकि एक्सपेंस रेशियो क्या होता है, एग्जिट लोड क्या होता है, ये सब लोगों को पता ही नहीं होता। इसके ऊपर हमने एक ऑलरेडी वीडियो बनाया था, आई बटन पे लिंक है, आप जाके एसआईपी से रिलेटेड जो सारी सच्चाई है ना, जो डार्क ट्रुथ है, उसके बारे में आप पता लगा सकते हो। आई बटन पे लिंक है, जाके देखिएगा। पर आज हम कंप्लीट प्लानिंग करने वाले हैं। अब मैं ये नहीं बोल रहा कि mutual funds गलत है, mutual fund सही है, पर आपको एक रियलिटी और एक कहते हैं अवेयरनेस देनी जरूरी है। तो मैं आपको एक चीज बताता हूं, पहले कुछ डेटा को हम देखते हैं। आप अभी equity mutual funds में पैसा लगाना शुरू करते हो, आप कहोगे नहीं नहीं सर, आप बोल रहे हो फंड मैनेजर पैसे लेते हैं, एएमसी ऐसी होती हैं जो ज्यादा पैसे ले लेती है, इसमें एक्सपेंस रेशियो ज्यादा होता है। तो हमने किसी को सुना था इंटरनेट पे और वो ना इंडेक्स mutual fund बोल रहा था, इंडेक्स, हाँ इंडेक्स निफ्टी 50 में हम पैसा लगाएंगे। तो मैं आपको निफ्टी 50 में लगाओ या सेंसेक्स में लगाओ या नैस्डैक में लगाओ या एस एन पी 500 में लगाओ, या आपका हो गया सारा equity mutual funds. आप उन्हें, आप क्या बोलोगे उसे, आप बोलोगे इंडेक्स mutual funds है। पर अब आपको कुछ रियलिटी पता होनी जरूरी है। यहां पर आपको एक डेटा दिख रहा है, अलग-अलग क्रैश की डेट्स दिख रही हैं, अलग-अलग इवेंट्स दिख रहे हैं, उसमें आपको यह पता लग रहा है कि कितने पॉइंट्स लूज हुए हैं। तो आप जो देखते हो निफ्टी सेंसेक्स को आप जब देखते हो, तो मैं आपको यह बताना चाहता हूं कि एक दिन के अंदर भी आपका पोर्टफोलियो हिल सकता है। एग्जाम्पल, अभी कोविड नाइनटीन के हम क्रैश की बात करते हैं जो 2020 में आया, तो आप देख रहे हो कि एक दिन के अंदर मार्केट 13% से ऊपर हिल गई।
इसी तरीके से हर्षद मेहता का जब स्कैम हुआ था तब ऑलमोस्ट तेरह परसेंट के आसपास फिर मार्केट क्रैश हुआ था। इसी तरीके से आपको अलग अलग 2008 के क्रैश की बात करूं तो एक दिन में लगभग 11 परसेंट का क्रैश आ गया था। अब ये एक दिन की बात है, 2008 की हम बात कर रहे हैं। 2008 का जो क्रैश था ना, वो एक दिन में जरूर 11 परसेंट मार्केट गिरी थी। पर मैं आपको ये भी बता दूं कि उस टाइम के अंदर 2008 का टोटल इंपैक्ट निफ्टी पर लगभग 60 परसेंट का था, 59 परसेंट के आसपास निफ्टी गिर गया था। तो अगर आप सिर्फ इंडेक्स फंड्स में invest कर रहे हो, अब आपको आपका गोल तो क्लियर नहीं है। आप हो सकता है अगले पांच साल में आपको घर में कोई शादी हो, उसके लिए पैसे चाहिए, आपको गाड़ी लेनी थी उसके लिए पैसे चाहिए, घर लेना था उसके लिए पैसे चाहिए। देखिए ये आपकी अपनी पर्सनल प्लानिंग है कि आपको कितने टाइम के बाद पैसा चाहिए। पर अगर आपको पैसा चाहिए और भगवान ना करे कुछ इस तरीके का क्रैश आ गया, तो आप कहोगे नहीं नहीं हम तो बड़े पॉजिटिव आदमी हैं। मैं आपको एक सिंपल सी चीज बताता हूं, 2004 का इसमें डेटा नहीं है। 2004 के अंदर ना हुआ क्या कि कांग्रेस जीत गई और उस दिन मार्केट में क्रैश आया। सेंसेक्स के अंदर ट्रेडिंग बंद करा दी उन लोगों ने, क्योंकि वहां पे लोअर सर्किट लग गया, 10 परसेंट से ऊपर उसी वक्त गिर गया। तो होता क्या है, अभी एग्जांपल अगले साल 2024 के अंदर इलेक्शंस है, मान लेते हैं जो अभी एग्जिस्टिंग गवर्नमेंट है वो चली जाती है। अगर आपकी एग्जिस्टिंग गवर्नमेंट चली जाती है, कोई नई गवर्नमेंट आ जाती है, तो Stock Market के लिए ना वो बहुत कंफर्टेबल सिचुएशन नहीं होती। Stock Market में जो गवर्नमेंट है वो स्टेबल होनी चाहिए। स्टेबल गवर्नमेंट में जो मार्केट है अच्छी ग्रो करती है। पर अगर अनस्टेबिलिटी दिखती है गवर्नेंस में तो होता क्या है, Stock Market पर उसका नेगेटिव इंपैक्ट आता है। तो हो सकता है आपको अगले साल या उससे एक साल के बाद कुछ इमरजेंसी के लिए पैसे चाहिए और आप लगातार इंडेक्स फंड्स में पैसा लगा रहे हो, हो सकता है आपका पोर्टफोलियो करेक्ट हो जाए उस वक्त, करेक्ट मतलब गिर जाए, है ना, उसमें एक आपको नेगेटिव इंपैक्ट दिखे। तो अगर कुछ ऐसा होता है तो क्या आप उसके लिए प्रिपेयर्ड हो आज? यहां पर mutual funds में investment करने से पहले एक सबसे पहली चीज आती है, आपका गोल क्या है और उसका टाइम होराइजन क्या है। अगर आपको आपका गोल और टाइम होराइजन क्लियर है, हो सकता है मार्केट अगले साल बढ़ जाए। आपको यार पुष्कर आप बोल रहे थे कि मार्केट हो सकता है क्रैश है, देखो होता क्या है, मैं आपको ये बता देता हूं जो अभी तक हमने बैक टेस्ट करके देखा है। तो जब भी इलेक्शन से पहले Stock Market का अगर आप डेटा उठाओगे तो इलेक्शन से पहले जनरली मार्केट में आपको एक अच्छा खासा अप ट्रेंड दिखता है, मतलब मार्केट ऊपर चढ़ती है। उसका रीजन क्या होता है कि कोई भी गवर्नमेंट अपना एक नेगेटिव इंपैक्ट नहीं दिखाना चाहती, वो ये दिखाना चाहती है कि उसकी गवर्नेंस में Stock Market ने ग्रो किया। अब जब रिजल्ट्स आ जाते हैं इलेक्शंस के, उसके बाद डिपेंड करता है कि मार्केट के लिए वो कैसा है। अगर सेम गवर्नमेंट आती है तो मार्केट के लिए जनरली अच्छा होता है, अगर गवर्नमेंट चेंज हो जाती है तो फिर वो अनस्टेबिलिटी है। अब वो अनस्टेबिलिटी से कुछ टाइम के लिए करेक्शन जरूर आ सकता है। आप लोग भी बोलोगे यार आप बोल रहे हो 2008 में क्रैश आया था, बट उसके बाद देखो ना मार्केट तो लगातार रिटर्न्स दे रही है, पिछले कुछ टाइम में 14-15 परसेंट का रिटर्न आया निफ्टी में, आप क्या बात कर रहे हो? मैं आपकी बात बिल्कुल मान रहा हूं, आप बिल्कुल सही कह रहे हो, पर उस टाइम क्या और आप ही देखिए उन लोगों का रिटर्न्स आया जिन्होंने लगातार invest किया, जो लगातार invest कर रहे थे। क्रैश के टाइम पर भी वो invest कर रहे थे, बट क्रैश के टाइम में किसी ने पैसा निकाल लिया और आज वो पैसा डाल रहा है और वो क्या एक्सपेक्ट कर रहा है। सो, अलग अलग सिचुएशंस है। अब अगर आपको आपका गोल क्लियर है, आपका गोल क्या है, अगर आपका पांच साल से कम का गोल है तो आज मैं आपको एक चीज बताता हूं, आप equity mutual funds में पैसा ही मत लगाओ। क्यों लगा रहे हो आप mutual funds में पैसा? आप Stock Market में भी पैसा मत लगाओ। ऑनेस्टली स्पीकिंग मैं आपको ये नहीं बोल रहा कि mutual funds में पैसा मत लगाओ। mutual funds कई तरीके के हैं। आप या तो अपनी पोर्टफोलियो को डाइवर्सिफाई कीजिए या फिर आप दूसरी चीजें देखिए, जैसे कि डेट, डेट mutual funds. कम से कम ये तो पता है कि डेट मार्केट के ऊपर इतना ज्यादा रिलेटेड नहीं है। अगर Stock Market में करेक्शन आएगा ये नहीं कि आपका पोर्टफोलियो डूब जाएगा। और डेट में आपको लगातार रिटर्न्स तो दिखेंगी। आपको ये पता है कि इक्विटी में ज्यादा रिटर्न्स आ सकती हैं, बट ज्यादा के चक्कर में आपका रिस्क ज्यादा है। सो, आप रिस्क अगर ले रहे हो तो ये आपकी कॉल है सर। मैं आपको ये बताना चाहता हूं, अगर आपको इमरजेंसी में एक साल, दो साल, तीन साल, चार साल, पांच साल तक पैसा चाहिए तो आप इक्विटीज को थोड़े टाइम के लिए भूल जाइए। हाँ, अगर आपका विजन पांच साल से ऊपर है, दस साल का है, पंद्रह साल का है, बीस साल का है, तो मैं क्या आपको हर इंटेलिजेंट आदमी बोलेगा कि आप Stock Market में investment कर सकते हो। mutual funds बहुत अच्छे हैं, equity mutual funds तो बहुत ही अच्छे हैं और उसके बारे में आज हम बात करेंगे कि कौन से। बट आपका टाइम होराइजन और आपका गोल क्या है, आपका जो भी गोल, आपको जो भी पैसा चाहिए उसे लिख लीजिए और कितने टाइम में चाहिए इंपॉर्टेंट है। टाइम के अकॉर्डिंग रिस्क लीजिएगा मार्केट में, क्योंकि अगर आप एक साल दो साल की बात कर रहे हो भाई किसी को नहीं पता, किसी को पता ही नहीं कि मार्केट कब क्रैश हो सकती है। सो अगर मार्केट क्रैश होती है उस वक्त आपने पैसा लगा रखा है तो आपको नुकसान होगा, और अगर क्रैश होती है और आपके पास पैसा है, ऐसा बोलते हैं ना cash is the king, so अगर आप कैश है तो आप गिरती हुई मार्केट में, गिरी हुई मार्केट में तब investment कर सकते हो। So you have to understand all these things, क्योंकि इंटरनेट पर आपको बहुत सारे ज्ञानी लोग मिलेंगे जो बोलेंगे एफडीज बिल्कुल बेकार होती हैं, एफडी में investment ही नहीं करनी चाहिए। डिपेंड करता है एफडी में टाइम क्या है यार। अगर मैं बोलूं दस साल के लिए एफडी में investment करनी है तो बिल्कुल बेकार है। क्यों बेकार है? क्योंकि इन्फ्लेशन को ही नहीं बीट कर पाती एफडी। आप मेरी बात को समझ रहे हो? इन्फ्लेशन मतलब सिंपली महंगाई। इंडिया के अंदर आप देखो सात आठ परसेंट से महंगाई बढ़ रही है। आपको, आपको इन्फ्लेशन का रेट नहीं पता लगता ना, कोई बात नहीं। आप ये चेक करो कि एफडी में कितना रेट ऑफ इंटरेस्ट मिल रहा है। जब मैंने investment शुरू करी थी ना, जब मैंने पहली बार बैंक अकाउंट खोला था, तब दस परसेंट रेट ऑफ इंटरेस्ट मिलता था एफडी पे। दस परसेंट अगर रेट ऑफ इंटरेस्ट एफडी दे रही है तो ये समझो दस परसेंट के हिसाब से महंगाई तो बढ़ी रही थी तब। जो एफडी में रेट ऑफ इंटरेस्ट मिल रहा है आपको, आप समझ लो उतनी तो महंगाई है ही, क्योंकि एफडी का जो रेट ऑफ इंटरेस्ट का ग्राफ है और जो इन्फ्लेशन का ग्राफ है ना, वो ऑलमोस्ट बराबर चिपक के चलता है। और कई बार ऐसा होता है कि इन्फ्लेशन का ग्राफ ऊपर निकल जाता है, एफडी में आपको कम रेट मिल रहा होता है, महंगाई और तेज बढ़ रही होती है। तो इसलिए लॉन्ग टर्म में एफडी बिल्कुल बेकार है। पर अगर आपके पास शॉर्ट टर्म में पैसा है आपको शॉर्ट टर्म में पैसा रखना है, मतलब आपको छह महीने, एक साल, दो साल के लिए पैसा रखना है, तो आपको देखना पड़ेगा कि यार जरूरी नहीं कि Stock Market में पैसा लगा दो। हाँ, मैं ये नहीं कह रहा सिर्फ एफडी है, एफडी के अलावा बहुत सारे सोल्यूशंस हैं आपके पास, पर आप एक्सप्लोर करो ना उन सोल्यूशंस को कि आपको फिक्स्ड रिटर्न्स भी कहां से अच्छी मिल सकती हैं। फिक्स्ड रिटर्न्स हमेशा बुरे नहीं होते, डिपेंडिंग आपका गोल और आपका टाइम होराइजन। आगे बढ़ते हैं। अब कई लोग यहाँ पे बोलेंगे एफडी के ऊपर टैक्सेशन भी अलग तरीके से होती है, भाई अगर आप तीस परसेंट के इनकम ब्रैकेट में आते हो तो तीस परसेंट के हिसाब से टैक्स लगेगा, जरूर लगेगा। पर अगर आपके पास एक साल तक के लिए पैसा पड़ा है, जनरली आप देखोगे एक साल के आसपास जो एफडीज में होते हैं उसमें सात आठ परसेंट का आपको मिल जाएगा रेट ऑफ इंटरेस्ट। तो अगर सात परसेंट के आसपास आपको मिल रहा है तो आपका पैसा कम से कम कम तो नहीं हुआ ना, बढ़ा ही ना। और अगर आप उसे किसी रिस्की जगह पर डाल देते तो फिर रिस्क है तो इश्क है भाई, बढ़ भी सकता है और कम भी हो सकता है। ऑलराइट, तो हम mutual funds की बात करेंगे एंड हम आपके गोल के अकॉर्डिंग चलेंगे, ठीक है, आपका गोल। तो आप मेरी स्क्रीन शायद अब देख पाएंगे, एक सेकेंड में स्क्रीन पर आ जाता हूँ। ओके ऑलराइट, तो अब आप स्क्रीन को देखिए, हम यहाँ पर एक स्क्रीनर के ऊपर है। अब यहाँ पर आपको कई तरीके के mutual funds दिख रहे हैं। अभी मैंने सबसे पहले डेट सेलेक्ट किया हुआ है, डेट mutual funds. अब डेट का मतलब आप समझो सिंपली उधार देना। अब कई बंदे बोलते हैं डेट mutual funds में क्या रिटर्न्स आएंगे ही आएंगे? हाँ शायद, क्योंकि इसमें रिस्क कम है। रीजन क्या होता है, क्योंकि डेट का मतलब है उधार देना, उधार के ऊपर कुछ इंटरेस्ट आता है। जब उधार के ऊपर इंटरेस्ट आता है तो आपने भी जो पैसा डेट mutual funds में लगाया ना, मतलब आपने अपना पैसा किसी को लोन पर दे रखा, आप इतना समझ लो बस, और उस लोन के ऊपर ब्याज आएगा। तो यहां पर आपको डेट mutual funds में ईयरली रिटर्न्स, आपको एक्सेप्शनल केसेस है कि उस फंड के साथ कुछ गलत हो जाए, वरना आपको हमेशा पॉजिटिव में ही दिखेंगी। आप, मैं यहाँ पे फिल्टर लगाता हूँ, ओके, सो हम एब्सोल्यूट वन ईयर रिटर्न की बात करते हैं और हम एब्सोल्यूट वन ईयर रिटर्न देखें तो ऐसे ऐसे फंड है जिसमें आपको सेवनटीन परसेंट के आसपास भी रिटर्न दिख रहा है। तो जरूरी नहीं होता कि डेट फंड्स बेकार ही होते हैं, ऐसा नहीं होता। और किसी भी mutual fund में आपको यहां पर नेगेटिव में रिटर्न नहीं दिखेगी एटलीस्ट, है ना। बट अगर मैं इक्विटी में आ जाऊं और यही चीज मैं आपको यहां पर दिखाऊं, तो अगर हम एब्सोल्यूट रिटर्न की बात करें, ओके, तो अब आप कहोगे एब्सोल्यूट रिटर्न तो वहां पे किसी की थर्टी नाइन परसेंट भी है, पर आप यहां पर देखिए कि यहां पर एग्जाम्पल अभी हमें एक ही फंड मिला है जिसने एक साल में माइनस में रिटर्न दी है, मतलब एक साल में पैसा ग्रो ही नहीं हुआ। डेट फंड्स में ऐसा नहीं होता टिपिकली। ऑलराइट, तो आपका पैसा बढ़ भी सकता है, बट ये क्या गारंटी है, क्योंकि मार्केट ऊपर गई है ना, तो मार्केट ऊपर गई है इसलिए वो दिखा रहा है। बट अगर हो सकता है मार्केट क्रैश टाइप की सिचुएशन हो तो ऐसे बहुत सारे फंड्स आपको दिख जाए जो एक साल में आपको नेगेटिव रिटर्न दिखाएंगे। तो अभी तो मार्केट आपको दिख रहा है कि यार अच्छा खासा ठीक है, ऊपर भी गई, अभी कुछ छोटा सा डिप भी आया, but doesn't matter much because कोई बहुत बड़ा क्रैश अभी नहीं आया है। तो ये समझना जरूरी था। अब ये हाइब्रिड फंड्स क्या होते हैं? हाइब्रिड का मतलब होता है डेट और इक्विटी का मिक्सचर। तो कुछ पैसा डेट में लगेगा, कुछ पैसा इक्विटी में लगेगा।
आपको क्या करना चाहिए इस पे आ जाते हैं। आपको सबसे पहले अपना टाइम होराइजन समझना है। अभी जब हमने डेट पे क्लिक किया था तो सबसे पहले आ रहे थे liquid funds. Liquid funds basically short term के लिए बहुत अच्छे होते हैं कि आपको शॉर्ट टर्म में लिक्विड फंड्स ठीक ठाक रिटर्न दे जाते हैं। तो एक साल की यहाँ पर भी देखोगे तो एक एवरेज जो यहाँ पे एब्सोल्यूट रिटर्न आ रही है वो सेवन परसेंट के आसपास आ रही है। So there are multiple fund, जैसे मैंने बताया, फिर डेट के अलग अलग यहाँ पर फंड्स है जिसमें ज्यादा भी रिटर्न्स है। ओके, सो अब अगर आपका टाइम होराइजन बड़ा है तो क्या करें, अब शुरू करते हैं, क्योंकि mutual funds के अंदर ज्यादातर लोग क्या करते हैं, लमसम investment नहीं करते, वो एसआईपी के थ्रू investment करते हैं। तो एक वीडियो हम अलग से बना सकते हैं एसआईपी वर्सेस लमसम आपके लिए क्या बेटर रहेगा। अगर आप वो बोलेंगे तो हम बनाएंगे, ठीक है। अगर आपको एसआईपी में पैसा लगाना है, लमसम लगाना है, क्या बेटर रहेगा। कई सारे लोग होते हैं हमारे पास एक लाख, पांच लाख, दस लाख, एक करोड़, पांच करोड़ रुपए पड़ा हुआ है, तो हम उसका क्या करें कि लमसम invest कर दें या फिर एसआईपी के थ्रू invest करें। वो हम एक अलग वीडियो बनाएंगे, उसमें मैं डिटेल में बात करूंगा, कुछ ऐसी इन्फॉर्मेशन जो आपको इंटरनेट पे नहीं मिलेगी। सो, अब एसआईपी, आपका टाइम होराइजन एग्जाम्पल दस साल से ऊपर का है, टेन ईयर्स प्लस का है। अच्छा, कोई भी आपको यहां पर ना, ये बड़ी सब्जेक्टिव होती है इन्वेस्टमेंट्स, सो कोई आपको ये नहीं बोल सकता कि यही करो। आपको इंटरनेट पे कई सारे लोग बोलेंगे भाई फिफ्टी परसेंट आप इक्विटी में डालो, थर्टी परसेंट डेट में डालो, दस परसेंट आप यूएस स्टॉक्स में डालो, दस परसेंट आप गोल्ड में डालो। फिर आपको अलग अलग हमने जैसे इससे पहले हमने रूल्स की बात करी थी, जो पॉपुलर रूल्स ऑफ इन्वेस्टिंग है कि हंड्रेड माइनस एज रूल को आप फॉलो करो। तो अगर एग्जाम्पल कोई तीस साल का है तो अगर मैं हंड्रेड से उसे माइनस कर दूंगा तो आपके पास आंसर आ जाएगा सेवेंटी। तो आपका एलोकेशन सेवेंटी परसेंट इक्विटी में होना चाहिए, है ना। तो अभी के लिए हम ये लिख के चलते हैं, क्योंकि इसका मतलब हो जाता है कि आप थोड़े से एग्रेसिव हो, आपको रिटर्न ज्यादा चाहिए। अब रिटर्न्स और ज्यादा चाहिए तो हमने एक और वीडियो बना रखा है जिसमें हमने बात करी थी कि एसआईपी से भी ज्यादा रिटर्न्स कैसे आ सकते हैं, तो वो आई बटन पे लिंक है, आप जाके देख सकते हो। उसमें मैंने आपको एक ईटीएफ की इन्वेस्टिंग स्ट्रैटेजी दी। ओके, सो यहाँ पर अगर हम हंड्रेड माइनस रूल को फॉलो करते हैं, हंड्रेड माइनस एज रूल को, तो हमें पता लगता है कि जो भी हमारी एज है, एग्जाम्पल मैंने बोला कि किसी की तीस साल एज है तो सेवेंटी परसेंट एलोकेशन, किसी की पच्चीस साल एज है तो सेवेंटी फाइव परसेंट एलोकेशन इक्विटी में होना चाहिए। बाकी आप किस में रख सकते हो, बाकी आप एग्जाम्पल गोल्ड में रख सकते हो, आप डेट में रख सकते हो। तो आपका एक पोर्टफोलियो उस तरीके से एक स्टेबल पोर्टफोलियो होता है। अब इक्विटी में क्या, हमने एक बार आपको बताया था कि सबसे अच्छा, आप सर्च कीजिएगा इसे खुद, कि मुझे इक्विटी इन्वेस्टिंग में मैं मोमेंटम इन्वेस्टिंग का फैन हूं, मुझे मोमेंटम इन्वेस्टिंग काफी अच्छी लगती है और इसी के ऊपर आपको कई सारे फंड्स मिल जाएंगे। जब आप अपने डीमेट अकाउंट में सर्च करेंगे तो मोमेंटम फंड सर्च करेंगे, आपको कई सारे मोमेंटम फंड आ जाएंगे। तो आप अपने अकॉर्डिंग, अपनी रिसर्च के अकॉर्डिंग मोमेंटम फंड्स को ट्रैक कर सकते हो, मोमेंटम फंड्स में invest कर सकते हो। दूसरे जिसमें आ, मैंने आपको बताया था कि मैं आपको अपने पोर्टफोलियो से भी बताऊंगा कि कौन-कौन सी मेरी खुद की एस I P चल रही है। तो चलिए अब मैं यहाँ पर सीधा-सीधा उसे खोल देता हूँ और स्क्रीन रिकॉर्डिंग ऑन करके आपको सब कुछ दिखाता भी हूँ, ठीक है। तो मैं आपको अपने फंड्स दिखाने वाला हूँ स्ट्रेट अवे, जिसमें मेरी खुद की एस I Ps है। ओके, सो, हो सकता है मैं अगले साल इसमें से कुछ ऊपर नीचे करूं, मतलब कुछ फंड्स को हटाऊं, कुछ और नए फंड्स को डालूं, किसी में अपना एलोकेशन बढ़ाऊं investment का, तो वो मैं अपना वो बड़ा सब्जेक्टिव है, सबका अपना अपना एक रिस्क प्रोफाइल है, तो अलग अलग है, तो कोई रिकमेंडेशन नहीं है। इससे मैं आपको ये दिखा रहा हूँ कि मेरी एस आई पीज कौन कौन से फंड्स के अंदर है। सो यहाँ पर इस अकाउंट के अंदर आप देख सकते हो मेरी ग्यारह एस आई पीज चल रही है। अब कई सारे लोग बोलेंगे ग्यारह तो बहुत ज़्यादा होती हैं, कई सारे लोग बोलेंगे कि ग्यारह ठीक है, मतलब सबका अपना अपना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि एक तो मेरा नैस्डैक के अंदर एस आई पी है, है ना, तो एक पचास हज़ार रुपये का सिंपल एस आई पी चल रहा है नैस्डैक के अंदर। एक गोल्ड के अंदर आपको एस आई पी दिख रहा है, एक आपको सिल्वर के अंदर दिख रहा है, तो मैं आप कमिंग भी दिखा देता हूँ, ठीक है। इसके अलावा आपको दिखता है कि नावी निफ्टी फिफ्टी के अंदर, सिंपली निफ्टी फिफ्टी के अंदर डायरेक्ट ग्रोथ प्लान है, उसमें एक पचास हज़ार की एस आई पी है। फिर क्वांट्स फ्लेक्सी कैप फंड के अंदर एक लाख रुपए की एस आई पी है। फिर निफ्टी नेक्स्ट फिफ्टी, मतलब अब पता है कि कई सारे एस आई पीज मैंने पहले शुरू कर दिए थे, फिर उन्हें बंद नहीं किया, मतलब सिंपली इस, इसमें कई सारे ऐसी एस आई पीज है जो मैं बहुत पहले से कर रहा हूँ, तो उन्हें बंद नहीं किया, इसीलिए वो चल रही है, चाहे वो कुछ भी अमाउंट हो। तो ये पच्चीस हज़ार रुपये का अमाउंट है, तो ये भी एक मेरी एस आई पी चल रही है। अब यहाँ पर आप देखिए जो मैं बोल रहा था कि मोमेंटम फंड, तो यहाँ पर एक टाटा के मोमेंटम फंड में मेरी ढाई लाख रुपए महीने की एस आई पी है। फिर क्वांट के स्मॉल कैप फंड के अंदर एक लाख रुपए की एस आई पी है। अगेन क्वांट के मल्टी एसेट फंड के अंदर एक लाख रुपए की एस आई पी है। मैंने कहीं बताया कि इसमें से कई सारे ऐसे फंड्स हैं, इसे पूरा कॉपी मत कीजिएगा, मैं आपको सिंपली बताऊंगा कि मुझे बेस्ट क्या लगता है, फिर आप उन्हें मतलब आप चाहें तो चूज कर सकते हैं अपनी एनालिसिस के हिसाब से। सो, सारे के सारे फंड्स को कॉपी करने की जरूरत नहीं है। इनमें से कई सारे फंड्स ऐसे स्मॉल कैप है, उसने मुझे बहुत बढ़िया रिटर्न्स दिए हैं। डिपेंड करता है कि आपकी रिस्क प्रोफाइल क्या है। अब आप देखोगे, अगर आप मेरा यहाँ पर देखोगे, इसमें एक भी डेट mutual fund नहीं है, तो डेट के अंदर इस, इस अकाउंट के अंदर कोई एस आई पी नहीं चल रही डेट के अंदर, उसका रीजन अलग है। सो, मेरा जो पोर्टफोलियो एलोकेशन है वो बहुत ज्यादा अलग है, मतलब Stock Market से कई ज्यादा investment एग्जांपल मेरी रियल एस्टेट में है, ठीक है। तो और कई सारे ऐसे फंड्स हैं जहां से मुझे फिक्स्ड इनकम भी आती रहती है, तो वो अलग है। मतलब ये अभी हम सिर्फ mutual funds की बात कर रहे हैं, तो mutual funds के अंदर I am very aggressive. So अभी आपने देखा कि मेरी एस आई पीज कौन कौन से फंड्स के अंदर चल रही है, बट मैं आपको अब ये बताता हूँ कि मेरे फेवरेट फंड्स कौन से हैं। तो सबसे पहले मैं एग्रेसिव हूँ मोमेंटम के अंदर, तो मोमेंटम फंड्स के अंदर एस आई पी चल रही है। दूसरा आपने देखा नैस्डैक, तो नैस्डैक के अंदर मैं ई टी एफ इन्वेस्टिंग के थ्रू भी invest करता हूँ और नैस्डैक को मैं प्रेफर भी करता हूँ। अब ये क्या हो गया कि इंटरनेशनल फंड हो गया। तीसरा मैं बोलूंगा स्मॉल कैप, स्मॉल कैप के अंदर investment. अब इसके अंदर निफ्टी फिफ्टी नहीं है, वो जो इंडेक्स इन्वेस्टिंग की लोग बात करते हैं निफ्टी फिफ्टी, वो ठीक है मेरे पोर्टफोलियो में था, बट मेरे फेवरेट फंड्स में नहीं है। उसका रीजन क्या है? उसका रीजन क्या है कि अगर आप स्मॉल कैप के रिटर्न्स देखोगे लॉन्ग टर्म की, तो small cap companies out perform कर जाती हैं लार्ज कैप कंपनीज को। अब निफ्टी फिफ्टी के अंदर लार्ज कैप आती है। सो, अब मेरा विजन जो है वो थोड़ा सा लॉन्ग टर्म है कि जो मैं एस आई पीज कर रहा हूँ ये शायद मैं अगले दस साल, पंद्रह साल, बीस साल तक करता रहूं या उसके भी आगे करता रहूं। तो बीस साल तक मेरा विजन है कम से कम अभी इन एस आई पीज को कंटिन्यू रखने का। तो ट्वेंटी ईयर्स का अगर मेरा एक विजन है, बीस साल का एक अच्छा खासा एक लॉन्ग टर्म पीरियड होता है, तो उन बीस साल के अंदर मुझे पर्सनली लगता है कि स्मॉल कैप मुझे काफी अच्छा यहाँ पर रिटर्न्स दे सकता है। स्मॉल कैप के अंदर वॉलिटिलिटी ज्यादा होती है, अगर करेक्शन आया, निफ्टी गिरी तो स्मॉल कैप और तेजी से गिरेगा। बट पॉइंट क्या है, क्योंकि एसआईपी अगर कंटिन्यूसली चलती रहेगी, अगर आप क्रैश में घबराते नहीं हो तो आपकी नीचे के टाइम पर भी एवरेजिंग हो रही होगी, और जब स्मॉल कैप के अंदर रिटर्न्स आएंगे तो इस एवरेजिंग का आपको बेनिफिट मिलेगा। तो क्योंकि ये लॉन्ग टर्म के लिए है, मान लीजिए 20 साल का मेरा विजन है, उससे भी ज्यादा का, तो small cap can be a very good investment और आप एसआईपी के अंदर स्मॉल कैप से ज्यादा रिटर्न्स प्रोड्यूस कर सकते हो। बट अगर आपका शॉर्ट टर्म विजन है तो मैं बोलूंगा फिर स्मॉल कैप आप बिल्कुल भी इसे मत अपनाना। दूसरी चीज नैस्डैक। अब यूएस बेस्ड, अ, मेरी investment हो रही है, इसके अंदर नैस्डैक के अंदर यूएस की टॉप 100 कंपनीज आ जाती हैं। बेसिकली हम टेक पे बहुत ज़्यादा फोकस कर रहे हैं। तो अब देखो नैस्डैक के अंदर गूगल है, एप्पल है, अमेजॉन है, टेस्ला है, ये सारी जो बड़ी-बड़ी कंपनीज हैं, मैं अलग-अलग स्टॉक्स पिक नहीं कर रहा, मैं यहाँ पे नैस्डैक पे बेट लगा रहा हूँ कि नैस्डैक ऊपर जाएगा। सो 20 साल में क्या नैस्डैक ऊपर जाएगा? मुझे लगता है हाँ जाएगा। क्या मुझे ऐसा लगता है कि भाई डॉलर का भी रेट इंक्रीज होगा? अभी पिछले 20 सालों में तो आप देख रहे हैं कि डॉलर भागता चला जा रहा है, तो आने वाले टाइम में भी अगर डॉलर अप्रिशिएट होता है तो इसका भी फायदा नैस्डैक के फंड में invest करने से हमें मिलेगा। और तीसरा, मोमेंटम फंड्स क्या होते हैं? बेसिकली वो कंपनीज जो अभी एक स्ट्रॉन्ग मोमेंटम दिखा रही होती है, जिनका स्टॉक एक अप ट्रेंड में होता है, तो मोमेंटम फंड्स उन स्टॉक्स में पैसा लगाते हैं, मतलब भागते हुए घोड़ों पे बेट लगा रहे हैं। तो ये तीनों ही बड़े एग्रेसिव फंड्स हैं और मुझे ऐसा लगता है कि लॉन्ग टर्म के अंदर इसमें एक अच्छी रिटर्न्स प्रोड्यूस हो सकती हैं। अब ऐसा मेरी एनालिसिस है, आप अपनी एनालिसिस के अकॉर्डिंग ही investment कीजिए। बट अब थोड़ा डाइवर्सिफिकेशन को लास्ट में हम समझ लेते हैं। डाइवर्सिफिकेशन का मतलब क्या होता है कि सारे एग्स एक बास्केट में मत रखो, ठीक है। अब मैंने आपको इससे पहले एक वीडियो बनाई थी जिसमें ना हमने फैंग प्लस की बात करी थी, है ना, फैंग। हमने जब फैंग की बात करी थी तो हमने बोला था इसमें सिर्फ 10 स्टॉक्स आते हैं, और फिर हमने नैस्डैक की बात करी जिसके अंदर आप देख रहे हो कि 100 स्टॉक्स आते हैं। बट फैंग की हमने आपको दिखाई थी कि जो रिटर्न्स हैं वो नैस्डैक से भी ज्यादा है। तो यहां पर क्या हुआ, यहां पर तो डाइवर्सिफिकेशन हुआ 100 कंपनियों में, एस एन पी 500 में 500 कंपनीज हैं। अब यहां पे कॉन्सेंट्रेशन हुआ, कॉन्सेंट्रेशन से भी रिजल्ट्स प्रोड्यूस होते हैं। सो, अभी मैंने आपको दिखाई कि भाई मेरी भ-, कितनी सारी ऐसे भी चल रही है ना, बट मैंने आपको यहाँ पे बताया कि भाई इन तीन फंड्स के अंदर अच्छी ग्रोथ आ सकती है। सो ये कॉन्सेंट्रेटेड पोर्टफोलियो हो सकता है, बट कई लोग डाइवर्सिफिकेशन पे बिलीव रखते हैं। एग्जाम्पल के लिए मैंने आपको बताया कि भाई Stock Market के अलावा मैं एक एग्रेसिव इन्वेस्टर रियल एस्टेट के अंदर भी हूँ। अब कई लोग कहेंगे यार रियल एस्टेट में क्या रिटर्न्स आती हैं, है ना, चलो बड़ी अच्छी बात है। एक्चुअली रिटर्न्स वहां से अच्छी प्रोड्यूस करता है इंसान जिस चीज़ की उसे समझ हो। तो अगर आपको जिस दिन रियल एस्टेट की समझ होगी, आपके पास थोड़ा सा फंड आ जाएगा, तो आप रियल एस्टेट में भी अच्छा पैसा बना सकते हो। अगर आपके पास समझ आ जाएगी तो आप Stock Market से भी अच्छा पैसा बना सकते हो। अगर आपको Stock Market की समझ नहीं आई और आपने यहाँ पे रूल्स ऑफ इन्वेस्टिंग और ट्रेडिंग को फॉलो नहीं किया तो आप सब कुछ गंवा भी सकते हो। और रियल एस्टेट में भी इसी तरीके से लॉस हो सकता है। बट रियल एस्टेट में आप सबसे पहली चीज सीखते हो पेशेंस, है ना, लॉन्ग टर्म के लिए। आप रियल एस्टेट में भी ट्रेड करके पैसा कमा सकते हो। तो आप ये समझो डाइवर्सिफिकेशन मेरे लिए एक रियल एस्टेट है। हर आदमी के पास जरूरी है नहीं है उसकी पॉकेट अलग अलग तरीके से अलाउ करे, क्योंकि रियल एस्टेट में एंट्री करने के लिए आपको एक बड़ा फंड चाहिए। आपको मैंने ये बताया कि अगर आप शॉर्ट टर्म के लिए सोच रहे हो, आप डेट फंड्स को भी कंसीडर कर सकते हो, नो डाउट अबाउट इट। अच्छा, मैं अपने पोर्टफोलियो में गोल्ड को भी रखता हूँ। ईटीएफ इन्वेस्टिंग में मैंने आपको बताया था कि आप अगर मार्केट रिस्क से थोड़ा सा प्रोटेक्शन चाहते हैं तो जब भी अगर आपको दिखेगा मार्केट में करेक्शन आएगा तो वहां पर आपको गोल्ड में उछाल दिखेगी एंड वाइस वर्सा। बट हम दोनों को डिप में खरीदेंगे, बट ऐसा नहीं होगा कि मार्केट पचास परसेंट घट जाए और गोल्ड पचास परसेंट बढ़ जाए, तो वो इक्वल नहीं होगा कभी। ऐसा मत लेना कि बिल्कुल इक्वल होगा, है ना। तो आप अपना थोड़ा सा डाइवर्सिफिकेशन रख सकते हैं, that is totally your choice. Diversification के लिए कई लोग हाइब्रिड फंड्स प्रेफर करते हैं। मैं पर्सनली इतना बड़ा फैन हूं नहीं हाइब्रिड फंड्स का, बट आपकी क्या राय है हाइब्रिड फंड्स को लेकर, नीचे आप कमेंट में जरूर बताइएगा। फाइनली इस वीडियो से हमने आपको क्या बताने की कोशिश करी कि आप अगर शॉर्ट टर्म सोच रहे हो तो अपना सारा का सारा पैसा Stock Market में मत लगाओ। ये मत सोचो कि पांच साल में मार्केट जबरदस्त रिटर्न दे जाएगी। उसके अलावा आप डेट को भी समझ सकते हो। दूसरी चीज, अगर आप लॉन्ग टर्म सोच रहे हो तो लॉन्ग टर्म के लिए आज हमने आपको बताया कि मोमेंटम फंड्स काफी अच्छे होते हैं। नैस्डैक जैसे हमने एक यूएस के लिए एक फंड ले लिया, एक इंटरनेशनल फंड ले लिया, और स्मॉल कैप कंपनीज के बारे में मैंने आपको बताया। कई सारे लोग यहाँ पर वैल्यू इन्वेस्टर्स भी होते हैं, तो मोमेंटम की जगह वो वैल्यू फंड्स को भी ज़्यादा तवज्जो देते हैं, तो टोटली योर चॉइस। तो अपने व्यूज बता सकते हैं वैल्यू फंड को लेकर भी। फाइनली इस वीडियो में आपको सबसे अच्छा क्या लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा। नेक्स्ट वीडियो में आपको और कमाल की इंफॉर्मेशन मिलने वाली है। अभी हम एक चालीस दिन की फाइनेंशियल ट्रांसफॉर्मेशन जर्नी के अंदर है। सो, हमने ये जब सीरीज शुरू करी थी, हमने बात करी थी राहुल की। अब राहुल को ना काफी कुछ सीखने को मिलता जा रहा है लगातार, ना पैसा कमा रहा है, पैसा invest कर रहा है। अब क्योंकि ये जो चीज़ें सीखने को मिल रही है ना, ये एक सीक्वेंस में मिल रही है, काफ़ी सारी चीज़ें सीखने को मिल रही है। मैं आपको एक चीज़ बोलूँगा, आप नोट ज़रूर बनाइएगा वरना भूल जाएंगे। सो क्रिएट योर नोट्स। आप में से कई सारे लोग नोट्स बना के मुझे इंस्टाग्राम पे टैग भी करते हैं, तो मैं उनकी स्टोरीज भी रीशेयर कर देता हूँ। सो, बड़ा अच्छा लगता है कि आप लोग सीख रहे हैं, आगे बढ़ रहे हैं। इसी तरीके से इन वीडियोस को आप शेयर करते रहिए। अगर आप लोग Stock Market में investment शुरू करना चाहते हैं, mutual funds में एसआईपी करना चाहते हैं, इनफैक्ट लमसम में भी investment करना चाहते हैं, स्टॉक्स खरीदना चाहते हैं, उसके लिए आपको एक डीमेट अकाउंट चाहिए होगा। आप फ्री में जाके अपना डीमेट अकाउंट खुलवा सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा। Alright, I will see you in the next video. Till that time, you can like this video, subscribe this channel, click on the bell icon and go self-made. Jai Hind.